वेलकम बैक अगें तो लास्ट वीडियो में हमने दिख्खा था कि हमने अपने प्रॉडक्स एड़ किये था अपने कार्ट के अंदर ठीक है इसके अब मैं इस कार्ट की ओपर क्लिक करूं तो मुझे अपनी कार्ट लिस्ट को डिस्प्ले करना है ठीक है सो उसके लिए आपने क्या करना है आपने यहां लाइवरी रिए अंदर आके यहां पर आपने डाट फाइल करनी है और आपने इसको नेम दे देना है card screen okay card screen को आपने यहां पर import कर लेना है material and then आपने stateful widget use करना है okay जो के हमारे लिए हम अपने card screen को यहां पर display करेंगे ठीक है now this functionality is done but now we need to do यहां पर अब हमने क्या करना है अब हमने अपने जो उपर हमने provider card provider class to create की ठीक है so यहां पर अब हमने उस class को fetch करना है ठीक है उसके लिए आपने क्या करना है आपके जो card provider है okay where it is no this is not card provider या आपने यहां पर आजाना है okay and यहां पर अब आपने नीचे यहां करना है अब आपने यहाں पर लेट okay from % okay future यहाँ पर आपने future function create करना है और इसमें आपने list provide करनी है cart को ठीक है तेखें future okay late future list list के अंदर आप क्या हमारे पास cart model है and यहाँ पर हमने इसको initialize कर दिया cart and we are done okay cart and यहाँ पर semicolon again अब आपने क्या करना है इसको यहाँ पर import कर लेना है ठीक है import करने के बाद आपने again इसको यहाँ से copy कर लेना है okay copy paste okay and then आपने यहाँ पर getter method create करना है अब आप get करेंगे ठीक है cart को okay and आप इसको indicate करेंगे this one okay okay now अब आपने क्या करना है अब आपने यहाँ पर database को okay future future okay and then आप यहाँ पर इसको again this list okay list and यहाँ पर आप इसको cart provide करेंगे now अब आप क्या करेंगे अब आप method method create करेंगे get data which is going to be asynchronous method okay async okay and then आप bracket use करेंगे और यहाँ पर आप क्या करेंगे यह जो आपने cart create create किया था okay cart यहाँ पर आप इसको return करेंगे cart okay किसके साथ db helper ठीक है तो वह हमने अभी तक नहीं create की database helper हमने यहाँ पर नहीं initialize किया तो हम यहाँ पर कर लेते हैं db okay helper अपनी class okay h e l helper okay db okay and is equal to database helper okay database helper class yeah h e l p e r helper class okay and यह database helper class क्या करेंगे हमारे लिए fetch करेंगे लिकान अभी तक हमने fetch की query नहीं लिखी ठीक है तो अब मैं क्या करता हूं अब मैं वापस जाता हूं अपने database helper class में okay and database helper class के अंदर यह जो future वाला method है okay इसको मैं यहाँ पर copy paste कर लेता हूं और इसको मैं कहता हूं get card list okay so यह मेरे लिए क्या करेंगा यह मेरे लिए मैंने जो database के अंदर जितनी भी अपनी card की list add कर रखी है ना वह मेरे लिए यहाँ पर return करेंगा so मैं इसको name देता हूं get okay card list और इसको मैं model provide नहीं करूंगा ठीक है because यह मेरे लिए पूरा का पूरा यहाँ system खुदी लेकर आएगा ठीक है आप इसको remove कर दें और यहाँ से आप क्या करेंगे आप इनको भी remove कर दें ठीक है अब आपके पास सिर्फ यह client बच जाएगा ठीक है now अब आपने क्या करना है अब आपने final okay list okay then map करना है values को map okay string okay string and यहाँ पर object okay ठीक है अब आपने इसको name दे देना है query result okay or as you or as you all the result is equal to await okay और यहाँ पर आपने यह जो database kind आपने create किया ना ठीक है यह आपने क्या करना है query ठीक है और query क्या है आपका जो cart है ठीक है cart okay and यहाँ पर देखें आपने question mark add कर दिया तो आपका यह वाला जो error है remove हो गया और आपने यहाँ पर क्या करना है question mark add कर देना है ठीक है now the thing is still आपके पास यहाँ पर error आ रहा है वो इसलिए आ रहा है कि आपने यहाँ पर इसको close नहीं किया था ठीक है now अब आपके पस यह हो गया अब आपने क्या करना है इसको return कर देना है return क्या करना है query result dot okay यह जो query result dot map करो okay okay map करो किसको cart okay not cart dot from okay cart from map okay e okay and यहाँ पर आपने क्या करना है dot to list okay and question mark यह आपने क्या कर देना है return कर देना है but I think we are doing some mistakes so let's check it out wait database client dot query okay execute हो गई then हमने map किया map करने के बाद हमने cart dot from okay from के बाद यहाँ पर हमने from dot okay let me just let me just see what what it it's saying okay cart list cannot be uh it is because of the type of future function so uh what are the mistake that we are making here okay so okay uh yeah so cart dot get list so just hold on a second let me check it out um cart dot from map the key exception e exception which is equal to this cart dot from map dot okay dot to dot to list future okay we are doing the mistake here we are not returning the list okay so it is it was supposed to be a list not okay now the error is gone now if I go back to the provider here you can see database dot get cart list okay yeah okay past a चुकी है अब आपने क्या करना है अब आपने इसको simply return करवा देना है ठीक है return okay and यहाँ पर आप इसको क्या करेंगे cart को return करवा देंगी ठीक है so yeah every time आपके लिए database record cart fetch करके लेकर आएगी ठीक है because आप यहाँ पर इसको return करवा रहे हैं ठीक है so yeah ठीक है यह आपके पास get data आगया now I think this अब आपने क्या करना है अब आपने cart screen के अंदर जाना है okay cart screen के अंदर जब आप जाएंगे तो आप यहाँ पर आपने पूरी करने यहां पर इसको paste करने और यहां से आप in class को import करने ठीक है import करने के बाद आपने यहां से container को scaffold okay which is mandatory and यहां से scaffold के अंदर फिर आपको जिस तरह सब को idea है body होती है and then मैं यहां पर जाता हूं अपनी product list के अंदर Okay और product list के अंदर मेरी जो यह app और है इसको मैं कर लेता हूं copy Okay and यहां card के अंदर मैं इसको paste कर देता हूं scaffold के अंदर sorry okay and यहां से मैं यह तमाम जो चीजें इनको मैं import कर लेता हूं okay rest remains same okay so yeh ho gaya and yahaan seh mein isko kya deyta hoon my okay my products okay and then we have this body as well so humnye body ka kya karna hai humnye isko okay isko humnye design karna hai okay so how we are going to design this so it's super easy it's super easy okay obviously humnye already design kar rukhi hai humnye joh product list isko humnye copy karke yahaan par paste karna hai lekan uske liye zhururi hai ke aap cheezo ko pahle samaj jahein so body aapke paas yeh joh column widget hai okay yeh humnye sign karengo body ko c u l m n okay m n okay column widget column ke inder aapke paas childrens hoote hai childrens ke inder phir aapke paas future builder hai thik hai so yeh future builder haemare liye future ki chizhoon ko build karta hai thik hai so jinnke baare meh aap uncertain hoote hai thik hai so abaap dekhen iska ek yeh future provider humnye get ka liya thik hai so future builder not provider so we have this future builder okay and yehaan par haem isko context okay and then haem is sync shot me isko list paas karengi okay wo list jo humnye product jo un product ki list jo humnye yaha par okay context okay and uh asynchronis snapshot okay as okay come on asyncsn why it's giving me error context okay anyways just come into this okay the error is removed now the thing is why it's not giving me auto async async okay let me provide it a future future or yeh jo aapke paas cart hai cart dot get data okay yeh aapke paas aa gaya now let's see if it gives a hint or not okay it will not until unless we have designed this if okay okay if okay if snapshot okay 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 it's just not giving me hint okay make sure aap yeh spelling mistake na karein okay meinne yaha se isko copy karke paste kar diya aur yehaan par mein isko list provide karra hou okay list okay cart model isko mein provide karra hou okay cart and yehaan par mein isko name dee diya snapshot okay so my isko zoom up come kar leeta ho okay now we are done with this okay and yehaan par abh hum kya karenge if snapshot okay snapshot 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 for it's not returning so yeah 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 return okay let's say text and i just i don't know why it's not returning let's see if the error got removed or not asynchroneous shortlist okay asynchroneous shortlist and okay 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 here here the problem was here okay now the above this card ko yehaan se remove karle okay import karle sorry now we have this snapshot so hum you have a snap if snapshot okay if snapshot dot has data so yehaan par hum kya karenge ab build karenge okay else okay just leave it as this is snapshot has data so yehaan par hum kya karenge return करेंगे expanded widget okay expanded widget के अंदर child होगा child के अंदर list view builder होगा जो के मैं अपनी यह जो product list है यह जो मेरी product list है इसको मैं यहां से यह list view builder है okay is whole complete को मैं यहां से copy कर लेता हूं okay और यह जो मेरा card screen है okay so इसको मैं यहां पर यह list provide कर दूँगा और यहां यहां पर मैं semicolon add कर देता हूं and यहां पर मैंने इसको provide कर दी now we have bunch of errors ठीक है इसको हम आप remove करेंगे ठीक है so it's simple and super easy अब आपके पास है snapshot यह snapshot okay जो कि आपको इस list का size बताएगा dot data dot length first error is removed okay now this is an error so null check हमने add कर दिया first error is removed now we have this image error ठीक है so अब आपने करने snapshot data okay snapshot data okay on which index okay so यहां पर हम इसको पास करेंगे index okay dot image यहां पर आपके पास हमें जागी और dot to string so second error is removed okay and now we are going to just copy this and replace it with here okay so just call it a name product name okay now we have this unit so i'll just copy and and i'll just replace it with unit tag okay and now the thing is here we have this product price so i'll just replace it with product price okay now this error is also removed these are bunch of okay just remove this code inside here you here you can see this add to cart okay remove that uh remove all of the code inside this container okay because wehaan से मैंने copy paste किया था so यह code जो था यह insert के लिए था ठीक है so यह add to cart की पर जो आपको लिखावा आ रहा है ना कि आप इसको code को remove करने now go back to your product list okay and in product list आपके पास यह app bar ठीक है आप बार के अंदर आपके पास यह center widget है okay center widget की पर आप क्लिक करें ink well okay ink well okay so जब आपने इसके पर क्लिक किया अब आप यहाँ पर on tap functionality implement करें जब आप इसके उपर क्लिक करेंगे तो आपको कहीं को सी screen के उपर जाना है वो अब हम इसको बताएंगे ठीक है so आपने यहाँ पर navigator okay navigator.push okay navigator.push okay यहाँ पर आप यहाँ पर आप इसको provide करेंगे material okay material page routing okay यहाँ पर आपने इसको context provide करना है okay and context के बाद आपने इसको identify करना है कि इसने का उन से screen के उपर जाना है card screen okay card screen and then आपने semicolon add करना है यहाँ पर card screen okay and we are done okay and आप इसको यहाँ पर import कर ले okay now i will again rerun this project okay now you will see मैंने इस project को दोबारा से run किया okay now here you can see if i click on this okay अब आप देखें जो मैंने product add किया थे थे अपने product list के अंदर यहाँ पर तुमाम के तुमाम शो हो रहे हैं with the price tag and each and everything okay now that's it from this video okay हमने अपने products को display कर लिया है and show भी कर लिया है that's it from this video tutorial and i'll see you in the next video जहां पर हम अपने product को delete करेंगे ठीक है so यहां पर हमने फिर उस price okay one thing is missing and that is यहां पर price नहीं show रही so let me show the price okay so expand it widget expanded widget की नीचे आप आजाएं okay यहां पर आप ले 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 लेग्ड okay so just row widget row widget के अंदर आप ले लें यहां पर आप ले रहें, text widget, okay, so text widget के अंदर, okay, so I think we need to just keep it as it is right now and I'll see and we will do this in the next video, okay, so यह जितने product add की है, उनकी price यहां पर show करनी है, वो भी हम कर लेंगे, हम products को delete भी कर देंगे, ठीक है, let's suppose हम delete कैसे करेंगे, हमारे card में से delete करेंगे, तो यहां पर इसको कैसे decrement करेंगे, remove क कैसे करेंगे, total price में से, वो तमाम चीजे में आपको भी करके दिखाऊंगा, लेकिन, I'll see you in the next video, so thank you so much.